अगर कोई सिम्पल अगर कोई if the Mobile अगर अलफभ है तो वह स्ट्रिंग के अंदर तो यह इसी जरी की सिफर टाइप होते हैं कैसे की list टपल्स सैट और दिक्षिनरी फहले मैं क्याम करता हूँ पहले मैं क्रेट यहां पर और इसका नाम में रख देता हूँ है मैं इंटर लिस्ट टपल्स सैट और डिक्षिनट है सबसे पहले हम बात करते हैं लिस्ट की किस तरीके का data type है अगर आप cc++ यह java से familiar है तो आपने उसे एक concept पड़ा होगा array का अगर नहीं भी पड़ा तो आपको बता जिता हूँ एरे के उता एरे होथा कि group of similar type of data यानि कि एक हमने कोई variable create कर दिया और इसके अंदर हम similar type का data store कर रहे हैं तो वो array होता था लेकिन list भी array की तरह काता है लेकिन यह array से बहुत advanced है डिबांस कीस तरीके से एरे के अंदर हम सिर्फ similar type का data इस टोर करते लेकिन से अंदर हम similar type का data करने के साथ साथ different type का data भी store कर सकते हैं अगर हम अरे के अंदर सिर्फ नुमेरिक यानि की इंटीजर टाप कי डेटा चुन करें तो सब इंटीजर पर डेटा ही होना चाई कोई Alone रिप्र कोई स्ट्रिंग होना चाहिए तो मैं कोई D equal to अब मैं क्या कर रहा हूं मैं यह पर प्रिंट कर देता हूं और पहले तो मैं replicate कर देता हूं यहाँ पर मैंने लिखा A यहाँ लिखा B यहाँ पर लिखा C यहाँ लिखा D और इसको मैं यह से रन कराके दिखा रहा हम देखिए यह सारा का सारे डा मेरे को शो कर रहे हैं अब मेरे को अगर 100 डेटा अगर यहां पете है इन्टर कराना है पुरा पूरगउब एंटर बाहने आपने गरिया सीट गेहा मिलों और किसे को लॉन stat यहां पर नीचे 1,2 और 96 यह इस तरीके से प्रिंट हो रहा है तो हमने हां पर क्या कि हमनेहांपर करते हैं और यहांपर लेज्ट को क्रीएट किया है और आपको दिखाता पर नैन vendo को यहांद कि यहांपर टीके डिटा भी हम डंण सकते हैं औक अटल चाहिए अगर आपको इस पूरे लिष्ट की अगर आपको फक्ता करनी तो आपका सी की था फे आप यह फर कि आप लोगर षाजने के अग्वाँन ऊसकी शरोगे का अब मैं आपको एक चीज और दिखाता हूं यहां पर मैंने आपको बताए कि हम इसके अंदर similar type of data डालने के साथ साथ हम इसके अंदर different type का data भी डाल सकते हो तो डाल के दिखते हैं अब मैं यहां पर यहां का यहां पर अब मैं इसको डबल कोट में लिखू हूं यहां पर लिखाता हूं और अब देखें अच्छा लेंथ यहां तो लेंच हो कर रहा है देखें यह इसकी पूरी अब बात करते हैं कि मेरे कोई भी data access करना हो तो मैं किस तरीके से access करूंगा वह मैं आपको दिखाता हूं कि हम कोई भी प्रिंट लिखने के बाद मैं यहां पे एक चीज़ में आपको बता दूँ चाहिए वह कोई भी लेंगज हो चाहिए वह लेकिन प्रोग्रामिंग में इस तरीके से नहीं होता चाहिए वह कोई सी प्रोग्रामिंग लाइंगज हो आप कैसे उनको बिनोगे जीरो वान टू थ्री फॉर फ्राइफ सिक्स एमने टना तो यहां भी इसी तरीके से होगा यह जीरो थ पॉजिशन पे है वन यह टू फॉ देखे अगर मैं 0 से start करूँ देखे जैसे यह 0 1 2 3 और 4 अगर मैं यह पर 4 लिख देता हूं देखे अच्छा का index के लिए index के लिए हम square bracket का use करेंगे देखे तो मैंने 4 लिखा तो अब क्या प्रिंट होना चाहिए 0 1 2 3 और 4 फिफ्टी टू पॉइंट थर्टी शिक्स अच्छा पॉइंट में था यह ओके तो यहां पर 52.36 यहां पर प्रिंट हुआ है अगर मैं यहां पर 0 लगाता हूं त तो दीखिए 2 आएगा, यह देखें, यह क्या है, यह position यह indexing बता रहा है, कि L1 की first index पे कौन सा data है वो आप मेरे को print करके दो, तो first indexing पे कौन सा data है, 2 है, 2 आप इसने ये चीज़ दिखा इए, अच्छा, अब एक चीज़ और मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूं, इसको म यहां लगाएंगे तो यह पर नीचे लिस्ट शो हुआ रहा है कि सकते हूं और अब बात करते हैं हम reverse access किस तरीक से करते हैं देखे लवन देखे हमें 0 इंडेक्स वाला कोई डीटा चाहिए था हमने यहां पर 0 लिख देते थे तो आ जाता था तो अगर मेरे को आखरी से एक्सेस करना हो तो किस तरीके से करूंगा देखिए यहां से जीरो से स्टार्ट हुआ अगर मैं यहां पर 7 लिख देता हूं तो अगर मेरे को अखरी से अगर इसको एक्सेस करना हो तो मैं कैसे करूंगा तो मैं यहां पर लगा दूँगा सीधे लगांगा तो भी यहां पर रिखन लिखिए यहां पर फिर अगर मैं मैं माइनस टू लिखता हूं तो कौन से आएगा माइनस वन और माइनस टू याने कि गूगल आएगा देखे गूगल आया और ठी लिखा मैंने तो क्या आता है देखे उडीमी आया तो अगर यहां से यहां पर मैं लिखता हूं और अब मैं यहां पर करता हूं और मैंने यहां पर किया कि मुझे आप दिखा दो इंडेक्सिंग से लेके फिफ्ट इंडेक्सिंग तक का मेरे को सारा डेटा प्रिंट करा के दिखा ओ यह हम बीच में लगाते हैं इसका मतलब क्या हुआ हूआ इसके अंदर एक चीज़ और वह हूँ आपको प्रिंट कराने के बाद दिखाता हूं दिखे सब से पहले से 85.56 तक का डेटा दिखाना चाहिए लेकिन इसके अंदर कुछ एक ट्विस्ट है मैं आपको दिखाता हूं यह देखिए यह 96 से तो स्टार्ट हुआ और टेक्निकल इसको कहां तक जाना चाहिए था 85.56 तक लेकिन यह 52.36 तक ही आया ओके तो इसका रीजन है कि यह स्टार्ट तो 2 से होगा लेकिन यहां पर हम 5 लिखने तो यह 5 तक नहीं यह से एक कम तक जाएगा यानि कि यह 2 से लेके 4 इंडेक्सिंग तक का ही डेटा शो करने वाला है तो यह 96.2.52.36 ही शो करेगा ओके तो इस तरीके से हम डेटा जो है वो शो करा सकते है और एक चीज और मैं आप यहां पर कुछ नहीं लिखा यहां पर कुछ भी नहीं है तो यह स्टार्टिंग से डेटा पूरा दिखाएगा कहां तक 5 तक लेकिन 5 तक ने 4 तक ही दिखाने वाला है मैं आपको रन कराके दिखाता हूं यह देखिए 1 से स्टार्ट हुआ और 296.252.36 यहां तक गया इस तर 25.36 Udemy Google NewTig यहां तक यह आखिर तक ही है क्यों क्यों कि यहां पर कुछ लिखा नहीं था तो यह आखिर तक ही जाने वाले है इस तरीकी से अगर मैं कुछ लिख देता हूं अगर मैं यहां पर 7 लिख दे तो 6 तक ही शो करने वाले है तो एक बर मैं 7 तक लागके एंटर करता हां यह देखिए सिफ मिझे कहा तक दिखाया ओडीमी तक दिखाया 0 1 2 3 4 5 6 6 तक यानि कि 85.56 और ओडीमी ही दिखाने वाले है तो यह चीज़ थी है अच्छा अगर आपको यह जो लिस्ट है इसके अंदर आपको कोई data अगर change करना है तो आप किस तरीके से करेंगे वह मैं आपको दिखाता हूं कि आप यह जो data है वह किस तरीके से आप change करने वाला है तो मैंने कहा किया मैंने यहां पर लिख देता हूं कि अच्छा अब यहां पर क्या लिखेंगे यहां पर स्क्वेर ब्रैकेट मैं कौन सी इंडेक्स पे अब यहां पर यहां पर यहां पर करता हूं यह देखेंगे यहां पर लिखा है तो मैंने डेटा को इस तरीके से मैंने चेंज कर दिया ओके चलिए अब आगे चलते हैं मैं इसके अंदर data को insert करता हूं जिसका नाम है insert तरीके सोगा यहां पर मैंने लिखा ल्वन यहां पर मैं लिखता हूं इंसट यह पर मेरे को शो कर दिया मैंने यहां पर इंसर्ट लिखा उसके बाद अम मैं जो डीटा है वो डालोगा मैं क्या डीटा डालने वालो मैं डालता हूं अच्छा यह डीटा जाएगा कहां पर यहां पर मेरे को इसकी पोजिशन भी देनी पड़ेगी कौन सी मैं चाता हूं कि यह सेकंड इंडेक्सिंग पर चला जाए यानि कि 0 1 और 2 अब जैसे 1 2 और 96 शो कर रहा है तो अब यह 1 2 41.23 फिर 96 ऐसे शो करेगा मैं दिखाता हूं आप अब देखना अब ध्यान से यह देखिए 1 2 और 41.23 यहां पर शो किया उसके बाद 96 शो कर रहा है इस तरीके से हम डेटा को इसके अंदर इंसर्ट कर सकते हैं और एक इंसर्ट करने का एक और मैथट है अपेंड करते हैं अपेंड किस तरीके से करेंगे इसको मैं कमेंट आउ 121.append ये मेरे को शो करदा अब पर, अब हम देखिए data इस अप नहीं देता है हम यह कोई से बाइडने सबसें नु खिता है यहां जाता है नहीं नहीं यानि में वरा रखए आप यहां चेंट तो लिखते हैं तो लास में चला जाता है और अगर आपको किसी स्पैसिफिक पोजिशन पर इंसर्ट करना है तो आप यहां पर अपनी इंडेक्सिंग यहां पर लगा सकते हैं कमेंट आउट कर देता हूं चलते हैं अगली तरह अगर मेरे को यहां से कोई डीटा अगर मेरे को इस लिष्ट में से कोई डीटा अगर मेरे को रिमूफ करना है तो वह किस तरीके से करेंगे वह मैं आपको दिखाता हूं यह दिखें यहां पर मैंने लिखा लवन डॉट अब करना है कौन सा डेटर रिमूव करना है मिरे अब जो भी डेटर रिमूव करना होगा वो मिरे को यहां पर डालना बढ़ गए जिसे 25.56 और यहां पर रन कराता हूं अब यहां पर 85.56 शो नहीं कर रहा है होता है तो मैं यहां पर कराता हूं और देखें यहां से गायब हो गया है तो आपको इस तरीकरी से हम डेटाई इसकेंदर रिमूफ कर सकते हैं अच्छा अगर आपको अगर आपको indexing जासे हम indexing number अगर डाल के data को remove करने चाहते हूं वह किससे रिखता करेंगे यह तो item wise हमने data remove किया अब indexing wise data भी remove हो सकते हैं तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे यहाँ पर हम लिखने वाले हैं पॉप अब लिखने के बाद मैंने यहाँ पर क्या लिखा तो इस तरीके से अपना जो डीटा है डिलीट कर सकते हैं अच्छा अगर मैं यहां पर सिर्फ पॉप कर दूं तो कौन सा ओना चाहिए पहले मैं यहां पर प्रिंट करा कर दिखा देता हूं सब कुछ प्रिंट हो रहा है देखें वापस से आगे ना 52.36 सारी चीज़ आ रही है अब मैं यहां पर सिर्फ खाली पॉप अगर में लगा द ने Tacane कर दिया तो आखरी से डिलीट कर दिया तो इस तरीकी से हम इसके दर दिलीट कर सकते तो मैंने आपको बता दिये था कि यह और तरीका यहां पर मैं यहां पर लगा सकता हूं और इसके अंदर मैं उसकी पोजिशन लिख देना हो कौन सी की इंदेसिंग वाला उसको डिलीट करना है तो अब मैं यहां पर रिखाता हूं यह देखे जीरो तो 1, 2, 3, 4, 5, 85.56 धराइब हो जाना चाहिए यहाँ पर कुछ निशू कर रहा है 85.56 तो आप चाहिए इसका इस्तमाल कर लो यह रिमूफ कर लो यह पॉप कर लो इस तरीक से आप डेटा जो है वो डिलीट कर सकते हो अच्छा अगर आपको पूरी लिस्ट ही अगर डिलीट कर नहीं हो तो आप कैसे करेंगे? लेकिन देल 버했 कर लो यह अगर covered कर से और आपको आपको करेंगे देखें, मैं आपको समझाता मैं किस तरीक से तो मैंने यहाँ पर कर दिया यहां पर कर। लवन क्या है लिस्ट है तो मैं पूरी लिस्ट ही यहां पर डिलीट करने वाला तो मैं आपको दिखाता हूं नहां पर नीट कर दी मैं घंट करता हूं यहां पर exhibits क्रिएट थी आरी चलती आरे चलते आप यहने डेल वन कर दियो निस्ट को मैंने डिलीट कर दिया अब यहां पर कोई डेटा है नाम का तो यहां पर प्रिंट क्या करेगा इससीलिए यहां पर घॉकर रहा도 अब मैं इसको हटा दूं और वापस से कराऊं तो लिस्ट वापस से आ जाएगी इस तरीके से मैंने पूरी लिस्ट को डिलीट कर दिया अच्छा अब बात करते हैं सौर्टिंग की आप सौर्ट कर सकते हो जैसे कि यहां पर कोई यहां पर डीटा पूरा डला हुआ है तो आप यहां पर मैंने लिखा है और मैं आप ब्रिंट करता हूं अब आप देखना यह जो डिटा है यह वंड तू सिक्सनार गूंट इस तरीके से साउट होके दिखाया यह देखिए तो इस तरीके से यहां पर दिखा रहा है तो इस तरीके से और भी शौट कर सकते हैं कैसे यहां पर मैंने लिखा कि यहां पर मैं लिख देता हूँ है यहां पर मैं लिख देता हूँ है यहां पर लिख देता हूँ है यहां पर मैं लिख देता हूँ है यहां पर मैं लिख देता हूँ है तो अब मैं इसको अल्फाबेट तरीके से मैं इसको डीटा को सौट करना चाहता हूँ तो यह अल्फाब देखे अब यहां पर आप जो data है वो हैसको reverse भी आप sort करहा सकते हो कैसे पहले मैं आपको यहां पर run करा कि दिखा देता हूं यहां पर जो data फो a b d इस तरीके से शो रहा है लेकिन आप अगर चाहो तो reverse तरीके से भी आप शो करते है जैसरे पहले यू दिखा है फिर h आया फिर B आया फिर A तो इस तरीके से आप जो डेटा को रिवर्स कर सकते हो अच्छा यह यह नुमेरिक के अंदर भी काम करता है कैसे जैसे कि मैंने यहां पर डाल दिया यहां पर मैंने डेटा लेगा 52 और मैं यहां पर क्या करता हूं और यहां पर मैं लिख देता हूं रिवर्स इकल टू में ट्रू और यहां पर मैं L3 को प्रिंट करा देखें यह देखें पहले 63 दिखा रहा है फिर 52 फिर 41 फिर 6 फिर 2 इस तरीके से मैंने डेटा को रिवर्स ओडर में भी प्रिंट करा के मैंने आपको दिखा दिया ओके अच्छा अब एक चीज क्यों हम और बात करते हैं देखें यहां पर लिस्ट मैंने कौन-कौन से क्रेट कर दी L1, L2 और L3 यहां पर तो यह तीन टाइप की लिस्ट है अच्छा अगर मेरे को यह सारी लिस्ट यह तीनों लिस्ट अगर मेरे को जोड के एक लिस्ट बनानी हो तो वह मैं किस सरीके से बनाऊंगा वह मैं आपको दिखाता हूं पहले मैं इसको कमेंट आउट कर देता हूं यहां से और यह जो मेरी है L1, L2, L3 यह सब बनी होई है यहां पर मैं एक लिस्ट बना देता हूं X नाम की इसके अंदर मैं L1 प्लस L2 प्लस L3 और अब मैं यहां पर जो है वह X को प्रिंट कराने व L2 और उसके अंदर L3 भी मैंने यहां पर एड कर दिया तो अब देखे रिजल्ड क्या आएगा यह देखे इसने क्या किया यह तीनों की तीनों लिस्ट को एड करके यहां पर दिखा दिया आखरी क्या था देखे वन से न्यू थिंग तक यहां से चालो है उसके बाद से फि होते हैं तो लिस्ट के अंदर जितने भी मैथट्स थे वह मैंने आपको बता दिया और अम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में तब तक के लिए थैंक यू